नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम powerpoint सॉफ्टवेयर में ऑडियो को ऐड करना सीखने वाले हैं। मतलब जब हम powerpoint सॉफ्टवेयर में कोई प्रेजेंटेशन बनाते हैं तो उस प्रेजेंटेशन में ऑडियो या साउंड को किस प्रकार ऐड किया जाता है। किसी भी प्रेजेंटेशन को अधिक आकर्षित बनाने के लिए, अट्रैक्टिव बनाने के लिए उस प्रेजेंटेशन के साथ ऑडियो या साउंड को भी ऐड किया जा सकता है। प्रेजेंटेशन के साथ हम इमेजेस को ऐड कर सकते हैं, ऑडियो को ऐड कर सकते हैं, वीडियो को ऐड कर सकते हैं। तो प्रीवियस वीडियोस में हमने सीखा था प्रेजेंटेशन में इमेज को ऐड करना। आज हम सीखने वाले हैं प्रेजेंटेशन में ऑडियो को इंसर्ट करना और नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे प्रेजेंटेशन में वीडियो को इंसर्ट करना। तो यहां पर हमने एक प्रेजेंटेशन बनाया है जो कि सॉफ्टवेयर टॉपिक पर है। इस प्रेजेंटेशन में टोटल फोर स्लाइड हैं, चार स्लाइड हैं। अभी हमारी प्रेजेंटेशन में कोई भी साउंड ऐड नहीं है। हम इस प्रेजेंटेशन के साथ साउंड को ऐड करना चाहते हैं। तो साउंड को ऐड करने के लिए पहले हमें इंसर्ट टैब को सिलेक्ट करना होगा। इंसर्ट टैब को, इंसर्ट टैब में मीडिया सेक्शन में एक ऑप्शन होता है वीडियो, एक ऑप्शन होता है ऑडियो और एक ऑप्शन होता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग। आज की वीडियो में हम ऑडियो को इंसर्ट करना सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले हमने इंसर्ट टैब को सिलेक्ट किया, इसके बाद हम ऑडियो ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। ऑडियो पर क्लिक करने पर दो ऑप्शन प्राप्त होते हैं। पहला ऑप्शन होता है ऑडियो ऑन my PC, मतलब जो साउंड या जो ऑडियो फाइल आपके कंप्यूटर सिस्टम में पहले से सेव है, पहले से रखी हुई है, आप उसको प्रेजेंटेशन में ऐड कर सकते हो। और दूसरा ऑप्शन होता है रिकॉर्ड ऑडियो, मतलब प्रेजेंटेशन में जो साउंड ऐड होगा वह हम बोलकर पहले रिकॉर्ड करेंगे, उसके बाद उसको प्रेजेंटेशन में ऐड किया जाएगा। इसके लिए हमें माइक हार्डवेयर की आवश्यकता होती है। आपके पास माइक होना चाहिए जिससे आप बोलकर डेटा को रिकॉर्ड करेंगे और उस डेटा को बाद में आप प्रेजेंटेशन पर ऐड कर सकते हैं। यहां पर हम एक बने बनाए साउंड को ऐड करना चाहते हैं, मतलब वह साउंड हमारे पास पहले से सेव है, स्टोर है, तो हम सेलेक्ट करेंगे audio on my PC option को। इस पर क्लिक करने से आपके सामने इंसर्ट ऑडियो का डायलॉग बॉक्स आ जाता है, जिसमें आपको अपने कंप्यूटर सिस्टम में से किसी भी एक साउंड को सिलेक्ट करना है। हमने यहां पर एक साउंड को सिलेक्ट किया, एक ऑडियो फाइल को सिलेक्ट किया। इसके बाद हम इंसर्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इंसर्ट ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, आपके सामने स्लाइड पर एक साउंड का आइकन डिस्प्ले होने लगता है। यहां पर हमें एक साउंड का, एक स्पीकर का आइकन डिस्प्ले किया जा रहा है, साथ ही साथ कुछ कंट्रोल बटन भी डिस्प्ले किए जा रहे हैं।
यदि आप इस साउंड को प्ले करके टेस्ट करना चाहते हो तो यहां पर प्ले और पॉज का बटन होता है, इस पर क्लिक करके आप साउंड को प्ले कर सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं। और यदि साउंड को पॉज करना चाहते हैं तो आप इसको यहां से पॉज भी कर सकते हैं। यहां पर आपको फॉरवर्ड और बैकवर्ड दो बटन भी दिए जाते हैं। यदि आप साउंड को फॉरवर्ड करके ट्राई करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं तो फॉरवर्ड कर सकते हैं, यहां से आप बैक भी कर सकते हैं। और यदि साउंड की वॉल्यूम को आप कम या ज्यादा करना चाहते हैं तो यहां पर आपको वॉल्यूम बटन भी दिया जाता है। हमने अपनी प्रेजेंटेशन के साथ एक साउंड को ऐड कर दिया है। अब हम यदि प्रेजेंटेशन को प्ले करते हैं, प्रेजेंटेशन को रन करते हैं तो यह साउंड भी प्रेजेंटेशन के साथ सुनाया जाएगा। हमारी ऑडियंस अब प्रेजेंटेशन को देख भी सकती है और उसके साथ जो साउंड ऐड किया गया है वह उसको सुनाया भी जाएगा। अब यदि हम प्रेजेंटेशन को रन करते हैं तो आप देख सकते हैं यहां पर हमें एक साउंड का आइकन डिस्प्ले किया जा रहा है। यहां से हम इस साउंड को प्ले भी कर सकते हैं। जैसे ही हम प्ले करेंगे तो अब प्रेजेंटेशन के साथ साउंड भी सुनाया जाएगा। आप इसको पॉज करना चाहते हैं तो पॉज भी कर सकते हैं। तो आपने देखा यहां पर हमने अपनी स्लाइड के साथ, प्रेजेंटेशन के साथ साउंड को ऐड किया, लेकिन जब हमने साउंड को ऐड किया तो यह साउंड का आइकन हमारे सामने डिस्प्ले हो रहा है। साथ ही साथ यहां पर जो प्ले और पॉज का बटन है वह भी हमें डिस्प्ले किया जा रहा है। जब हम साउंड को ऐड कर लेते हैं तो हमें एक नया टैब प्राप्त होता है, प्लेबैक टैब। प्लेबैक टैब में बहुत सारे ऑप्शन होते हैं जिनका यूज करके आप साउंड को और भी अट्रैक्टिव बना सकते हैं। प्लेबैक टैब में मल्टीपल ऑप्शन होते हैं जो कि साउंड से रिलेटेड होते हैं। जब आप साउंड को इंसर्ट कर लेते हैं और साउंड को सिलेक्ट करते हैं तो एक नया टैब आ जाता है, प्लेबैक टैब। इसमें पहला ऑप्शन होता है प्ले। आप यहां से साउंड को प्ले कर सकते हैं, पॉज कर सकते हैं, प्ले एंड पॉज साउंड को टेस्ट करने के लिए। नेक्स्ट ऑप्शन होता है ऐड बुकमार्क। यदि आपने साउंड को प्ले किया है और किसी एक टाइम पर आप बुकमार्क ऐड करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन पर क्लिक करें। इससे जहां तक आपका साउंड प्ले हो चुका है वहां पर एक बुकमार्क ऐड हो जाता है, जो कि यह रिप्रेजेंट करता है कि आप यहां तक पहले साउंड को प्ले कर चुके हैं। यदि आप दोबारा साउंड को प्ले करते हैं तो यह बुकमार्क यहां पर डिस्प्ले किया जाता है। आप साउंड को और अधिक प्ले करने के बाद यदि एक और बुकमार्क ऐड करना चाहते हैं तो फिर से ऐड बुकमार्क ऑप्शन पर क्लिक कर दें। आपके साउंड के आइकन पर एक और बुकमार्क ऐड हो जाएगा, जो कि यह रिप्रेजेंट करता है कि आपने यहां तक साउंड को ट्राई कर लिया है, सुन लिया है। आपने जो बुकमार्क ऐड करे हैं उनको सेलेक्ट करके आप रिमूव भी कर सकते हैं। बुकमार्क को यहां से रिमूव भी किया जा सकता है। नेक्स्ट ऑप्शन होता है ट्रिम ऑडियो। ट्रिम ऑडियो का मतलब है यदि आपके पास एक बड़ा साउंड है और उस साउंड का कोई पार्ट आप यूज करना चाहते हैं, मतलब एक बड़े साउंड में से कुछ पार्ट आप कट करके यूज करना चाहते हैं, तो उसके लिए यूज किया जाता है ट्रिम ऑडियो ऑप्शन को। ट्रिम ऑडियो।
इस ऑप्शन पर क्लिक करें तो आपके सामने एक ट्रिम ऑडियो का डायलॉग बॉक्स आ जाता है, जिसमें आप स्टार्ट टाइम और एंड टाइम दे सकते हैं। मतलब आपको इस साउंड का कितना एरिया यूज करना है, या फिर यहां पर आपको स्टॉपर दिए जाते हैं जिनको आप ड्रैग करके सेट कर सकते हैं कि हमें इस साउंड का कितना एरिया यूज करना है। जैसे कि मैंने यहां पर स्टार्टिंग टाइम सेट कर दिया और एंडिंग टाइम सेट कर दिया। अब यदि हम ओके कर देते हैं तो हमारे साउंड का इतना एरिया ही, इतना पार्ट ही हम यूज कर सकते हैं। मतलब एक बड़े साउंड का कोई एरिया यदि आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो यूज करें ट्रिम ऑडियो ऑप्शन को। ट्रिम ऑडियो का मतलब है एक बड़े साउंड में से कुछ पार्ट को यूज करना। नेक्स्ट ऑप्शन यहां पर आता है फेड ड्यूरेशन। फेड ड्यूरेशन मतलब आपका जो साउंड है आप उसको स्टार्ट करते समय एक इफेक्ट सेट कर सकते हैं और एंड करते समय एक इफेक्ट सेट कर सकते हैं। यदि अभी हम इस साउंड को प्ले करते हैं तो आप देख सकते हैं हमारे साउंड के साथ अभी कोई इफेक्ट नहीं है, डायरेक्ट हमें साउंड सुनाया जा रहा है, डायरेक्ट हमारे सामने साउंड को रिप्रेजेंट किया जा रहा है। यदि आप साउंड के स्टार्टिंग में और साउंड के एंडिंग में एक इफेक्ट सेट करना चाहते हैं, मतलब आपका जब साउंड स्टार्ट होगा और साउंड एंड होगा तो उसमें आप इफेक्ट दे सकते हैं। कौन सा इफेक्ट? फेड इन और फेड आउट। फेड इन को हम यहां से ऐड करते हैं। यदि आप फेड इन की वैल्यू को कम सेट करेंगे तो आपको इसका इफेक्ट समझ में नहीं आएगा, आपको ऐसा लगेगा कि फेड इन से कोई इफेक्ट हुआ ही नहीं है। यदि आप इसकी वैल्यू को बढ़ा देते हैं, जैसे मैंने यहां पे कर दिया 4 सेकेंड, अब जब आप साउंड को प्ले करेंगे तो आपको साउंड थोड़ा सा रुक कर सुनाया जाएगा, धीरे धीरे सुनाया जाएगा। यह होता है फेड इन इफेक्ट। इसी प्रकार से यदि आप साउंड के एंड होने पर इफेक्ट लगाना चाहते हैं तो वह होता है फेड आउट इफेक्ट। मतलब जब साउंड फिनिश होगा, एंड होगा, तो साउंड को धीरे धीरे फिनिश किया जाएगा, स्लो फिनिश किया जाएगा। तो साउंड पर दो प्रकार के इफेक्ट भी अप्लाई करे जा सकते हैं, एक होता है फेड इन इफेक्ट, एक होता है fade out effect. Next option यहां पर होता है प्लेबैक टैब में वॉल्यूम। आपने जो साउंड ऐड किया है उसकी वॉल्यूम को आप लो कर सकते हैं, मीडियम कर सकते हैं, हाई कर सकते हैं और उसको म्यूट भी कर सकते हैं। यह वॉल्यूम बटन हमें यहां पर भी दिया जाता है, हम यहां से भी इसको यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन होता है स्टार्ट। स्टार्ट का मतलब है जब आप प्रेजेंटेशन को प्ले करेंगे तो साउंड कैसे प्ले होगा, कैसे स्टार्ट होगा। बाय डिफॉल्ट यहां पर है ऑन क्लिक, मतलब साउंड को प्ले करने के लिए पहले हमें साउंड पर क्लिक करना होगा। साउंड पर क्या करना होगा? क्लिक करना होगा। आप यहां पर ऑटोमेटिकली भी सिलेक्ट कर सकते हैं, मतलब अब जब प्रेजेंटेशन को रन किया जाएगा तो ऑटोमेटिक हमारा साउंड प्ले हो जाएगा, हमें प्ले करने की आवश्यकता नहीं होगी। और यदि वहां पर ऑन क्लिक होता तो हमें प्रेजेंटेशन को रन करने के बाद साउंड को क्लिक करके ऑन करना होता। तो स्टार्ट को भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन होता है play across slide. Play across slide मतलब आप प्रेजेंटेशन की सभी स्लाइड पर इस साउंड को यूज करना चाहते हैं। अभी हमने पहली स्लाइड पर साउंड को इंसर्ट किया है, मतलब यह पहली स्लाइड पर तो हमें सुनाया जाएगा लेकिन दूसरी स्लाइड पर नहीं सुनाया जाएगा। यदि आप चाहते हैं जो साउंड आपने एक स्लाइड पर इंसर्ट किया है वो आपके प्रेजेंटेशन की प्रत्येक स्लाइड पर यूज हो, तो आप कौन सा ऑप्शन ऑन कर दीजिए, प्ले अक्रॉस स्लाइड। अब इससे क्या फायदा होगा, आपने जो साउंड ऐड किया है यह प्रेजेंटेशन की प्रत्येक स्लाइड पर आपको सुनाया जाएगा। यह होता है play across slide. Next option होता है लूप अंटिल स्टॉप्ड। लूप का मतलब होता है किसी चीज को बार बार दोहराना, किसी चीज को बार बार दोहराना। हो सकता है आपने साउंड छोटी साइज का यूज किया है और प्रेजेंटेशन में बहुत सारी स्लाइड है, प्रेजेंटेशन बड़ा है और साउंड छोटा है, तो यदि आपका साउंड प्रेजेंटेशन के बीच में फिनिश हो जाएगा तो वह ऑटोमेटिक दोबारा रिपीट हो जाएगा। मतलब जब तक हम उसको स्टॉप ना करें या हमारी प्रेजेंटेशन फिनिश ना हो जाए तब तक साउंड ऑटोमेटिक रिपीट होता रहेगा। छोटा साउंड है तो ऑटोमेटिक वह क्या होता रहेगा, रिपीट होता रहेगा। इसीलिए यह ऑप्शन दिया गया है loop until stop. Next option यहां पर होता है हाइड ड्यूरिंग शो। यह बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, हाइड ड्यूरिंग शो। अभी जब हम प्रेजेंटेशन को रन करते हैं तो हमें प्रेजेंटेशन पर यह साउंड का आइकन डिस्प्ले किया जाता है। हम चाहते हैं यह साउंड का आइकन प्रेजेंटेशन पर डिस्प्ले ना हो, तो आप इस ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। कौन सा ऑप्शन? Hide during show. और जैसे ही इस ऑप्शन को ऑन किया जाता है ऑटोमेटिक ऑडियो की स्टाइल कैसी हो जाती है, play in background. Play in background का मतलब क्या है, अब जो हमारा साउंड है वह सामने दिखाई नहीं देगा, उसका कोई आइकन नहीं दिखेगा। कहां सुनाया जाएगा? बैकग्राउंड में, मतलब उसका कोई भी आइकन हमारे सामने डिस्प्ले नहीं होगा। आप इस ऑप्शन को यहां से ऑन कर सकते हैं, अदरवाइज प्ले इन बैकग्राउंड पर क्लिक करके भी यूज कर सकते हैं। जो हमारा साउंड है अब उसका कोई आइकन हमें नहीं दिखाया जाएगा, लेकिन बैकग्राउंड में साउंड चलेगा। तो बैकग्राउंड में किसी साउंड को ऐड करने के लिए एक ऑप्शन दिया गया है प्ले इन बैकग्राउंड या हाइड ड्यूरिंग शो। यहां पर एक लास्ट ऑप्शन और होता है rewind after playing. Rewind after playing. यदि आप इस ऑप्शन को ऑन करते हैं, आपने किसी स्लाइड पर साउंड ऐड किया है, यदि आपने किसी एक स्लाइड पर साउंड ऐड किया है और साउंड फिनिश हो जाता है, प्रेजेंटेशन को रन करते समय आपका साउंड फिनिश हो जाता है, लेकिन आप स्लाइड को चेंज नहीं करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमने पहली स्लाइड पर साउंड को ऐड किया है, पहली स्लाइड पर, और हमारे साउंड की ड्यूरेशन कम है, छोटा है साउंड, लेकिन हमने स्लाइड को चेंज नहीं किया, हम उसी स्लाइड पर हैं, लेकिन साउंड क्या हो गया है, फिनिश हो गया है, तो ऑटोमेटिक सेम स्लाइड पर हमारा साउंड क्या हो जाएगा, रिवाइंड हो जाएगा, मतलब दोबारा प्ले हो जाएगा। एक स्लाइड पर यदि हम ज्यादा देर तक किसी इंफॉर्मेशन को एक्सप्लेन कर रहे हैं, समझा रहे हैं और हमारा जो साउंड है वह फिनिश हो गया है, हमने स्लाइड को चेंज नहीं किया है, तो ऐसी कंडीशन में हम इस ऑप्शन को यूज कर सकते हैं, रिवाइंड आफ्टर प्ले। मतलब कि यदि हमने स्लाइड को चेंज नहीं किया है और हमारा साउंड फिनिश हो गया है तो वही साउंड सेम स्लाइड पर दोबारा क्या हो जाएगा, प्ले हो जाएगा। उसके लिए दिया जाता है रिवाइंड आफ्टर प्लेइंग ऑप्शन। तो यहां पर आज की वीडियो में हमने power point presentation में साउंड या ऑडियो को इंसर्ट करना सीखा, और जब हम साउंड या ऑडियो को इंसर्ट करते हैं तो हमें एक नया टैब प्राप्त होता है, प्लेबैक टैब, जिसमें साउंड को मैनेज करने के लिए मल्टीपल टाइप के ऑप्शन प्रोवाइड किए जाते हैं। साउंड के द्वारा हम अपनी प्रेजेंटेशन को और भी आकर्षित बना सकते हैं। तो आप जो भी प्रेजेंटेशन बनाते हैं उसमें साउंड को यूज करके जरूर देखें। आज हमने साउंड को ऐड करना सीखा, नेक्स्ट वीडियो में हम वीडियो को ऐड करना सीखेंगे। आज की वीडियो को यहीं फिनिश करते हैं। आप प्रेजेंटेशन में साउंड या ऑडियो को ऐड करके देखें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।